नमस्कार बच्चों, मैं राजिका अग्रवाल आपकी साइंस टीचर। चलिए जो है इस क्लास के अंदर हम इस चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे और आज इस क्लास के अंदर हम पढ़ने वाले हैं जंतु हार्मोन के बारे में। इस चैप्टर की लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था पादपों के अंदर नियंत्रण तथा समन्वय, control and coordination in plants. तो उनके अंदर कोई ऐसी ऊतक या फिर कोई ऐसी कोशिका नहीं पाई जाती जो कि उनके ऊपर नियंत्रण कर सके और उनमें कोऑर्डिनेशन कर पाए। इसके लिए उनमें कुछ हार्मोन पाए जाते हैं जिन्हें अपन कहते हैं फाइटो हार्मोन्स। उनके वजह से उसमें क्या होती है, गति होती है या फिर उनमें कोऑर्डिनेशन होता है। जो पादपों के अंदर गति होती है वो दो तरीके से होती है, एक होती है वृद्धि पर आश्रित और एक वृद्धि से मुक्त। तो जैसे छुई मुई के पौधे को आपने छुआ तो उसमें होने वाली जो गति है वो क्या है, वृद्धि से मुक्त है। और वृद्धि पर आश्रित गति जैसे आपके प्रतान की गति। फिर उसके बाद हमने देखा था कि ये जो आपके हार्मोन हैं इनके कारण कोई भी बाह्य उद्दीपन के कारण होने वाली गतियों को अपन कहते हैं अनुवर्तनी गति। अब ये जो है हमने चार तरीके से देखा था, प्रकाशानुवर्तन, रसायन रसायनुवर्तन, तीसरा जल अनुवर्तन और चौथा गुरुत्वानुवर्तन। और इसके बाद हमने देखा था फाइटो हार्मोन्स के बारे में। पांच हार्मोन हमने देखते देखे थे, ऑक्सिन, जिब्रेलिन, एब्सिसिक, साइटोकाइनिन और एथिलीन हार्मोन। ये पांचों हार्मोन अपने प्लांट्स के अंदर पड़े थे। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट इस चैप्टर का पार्ट वो है आपका क्या, जंतु हार्मोन। बहुत ही बढ़िया और बहुत ही इंटरेस्टिंग आपका ये topic है। एक एक ग्रंथि को हम पढ़ेंगे जो जो आपके सिलेबस में दी हुई है, ठीक है। सबसे पहले ग्रंथियां क्या होती हैं। ग्रंथियों को अपन इंग्लिश में कहते हैं ग्लैंड्स। ग्रंथियों को क्या कहा जाता है, ग्लैंड्स कहा जाता है। तो देखिए ग्रंथियों के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। ये जो आपकी ग्रंथियां होती हैं वो किसी न किसी विशेष प्रकार का हार्मोन या फिर किसी विशेष प्रकार का कोई केमिकल रस रिलीज करती है, जूस रिलीज करती है, उन्हें अपन कहते हैं ग्रंथियां यानी कि ग्लैंड्स। अब ये जो आपकी ग्रंथियां होती है वो मेजरली तीन टाइप की होती है। वैसे तो दो करते हैं लेकिन एक और टाइप अपन बना लेते हैं, तो इधर तीन टाइप की आपकी ग्रंथियां होती हैं। पहली होती है आपकी बहिस्रावी ग्रंथि। कौन सी? बहिस्रावी ग्रंथि, जिन्हें अपन कहते हैं एक्सोक्राइन ग्लैंड्स। क्या कहा जाता है? एक्सोक्राइन ग्लैंड्स कहा जाता है। दूसरी आपकी आती है अंतःस्रावी ग्रंथि, जिन्हें अपन क्या कहते हैं, इनको कहा जाता है एंडोक्राइन ग्लैंड्स। क्या कहा जाता है? एंडोक्राइन ग्लैंड्स कहा जाता है। तीसरी आपकी आती है मिश्रित ग्रंथि, जिन्हें अपन क्या कहते हैं, मिक्स्ड ग्लैंड कहते हैं।
आ गई बात समझ में? अब देखो तीनों में क्या डिफरेंस है। सबसे पहले अपन लेते हैं बहिस्रावी ग्रंथियों को। तो ऐसी ग्रंथियां जिनके लिए किसकी रिक्वायरमेंट होती है, नलिकाओं की रिक्वायरमेंट होती है, और ये जो नलिकाएं होती हैं इनके द्वारा जो सिक्रीशन, नलिकाओं की रिक्वायरमेंट यानी कि इनको कहते हैं अपन डक्ट्स, इनके द्वारा जो सिक्रीशन होता है, स्रावण होता है, वो किसका होगा, किसी ना किसी रस का, किसी ना किसी जूस का स्रावण होगा। किसके द्वारा, बहिस्रावी ग्रंथियों के द्वारा। रस का या फिर आप क्या लिख सकते हो, जूसेस का स्रावण होता है। ठीक है, इसको अपन क्या कहते हैं, बहिस्रावी। जैसे इनको नलिकाओं की जरूरत है, क्या होने के लिए, एक्सक्रीट आउट होने के लिए। जैसे आपके आंखों में प्रेजेंट होती है लैक्रिमल ग्रंथि, जो कि क्या करती है, आंसुओं का स्रावण करती है। अब आंसू आपके शरीर के बाहर आते हैं, यानी कि ये जो ग्रंथियां हैं इनके लिए रक्त की आवश्यकता नहीं होती, ये इनका जो सिक्रीशन है वो ब्लड में जाके नहीं मिलता। जैसे आपकी बॉडी पे पसीना आता है, वो आता है स्वेट ग्लैंड्स की वजह से। अब ये जो पसीना है वो बॉडी से बाहर जाता है। क्या आपने देखा है आंसुओं के साथ कभी खून निकल रहा है? नहीं ना। तो वो तो क्या है भाई, ये तो सब बेकार की बातें हैं कि तुझे खून के आंसू रुलाऊंगा। तो जो जिनके लिए हमें ब्लड की रिक्वायरमेंट नहीं होती, यानी कि जो ब्लड में जाके मिक्स नहीं होती और डक्ट्स के द्वारा बाहर खुलती है, नलिकाओं के द्वारा खुलती है, उन्हें अपन कहते हैं बहिस्रावी ग्रंथि। जैसे आपकी लैक्रिमल ग्रंथि हो गई, आंख में प्रेजेंट है, आपके स्वेट ग्लैंड्स जिससे आपके पसीने का स्रावण होता है, सिबेशियस ग्लैंड जिसके द्वारा ऑयल का सिक्रीशन होता है। रात को सोते हो, सुबह उठते हो, नोज के पास ऐसा ऑयल ऑयल सा नजर आता है, तो ये क्या है, आपकी सिबेशियस ग्लैंड है जो कि एक ऑयल का स्रावण करती है आपकी स्किन को सॉफ्ट बनाए रखने के लिए। जो सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है ना बहिस्रावी ग्रंथि का, वो क्या है, यकृत है। क्या है, यकृत ग्रंथि सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है किसका, बहिस्रावी ग्रंथि का। अब ये जो आपकी यकृत ग्रंथि होती है आपके शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। यकृत क्या है, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। कौन सी, यकृत ग्रंथि। ठीक है भाई, आ गई बात समझ में। तो ये क्या है, आपके शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है यकृत ग्रंथि। ठीक है, क्या है, बहिस्रावी ग्रंथि। अब अपन आते हैं अंतःस्रावी ग्रंथियों पे। देखो एंडोक्राइन ग्लैंड्स क्या होती है, जिनके द्वारा किसी विशेष प्रकार का हार्मोन रिलीज किया जाता है, उन्हें अपन कहते हैं अंतःस्रावी ग्रंथि यानी कि एंडोक्राइन ग्लैंड्स। इनके लिए नलिकाओं की यानी कि डक्ट्स की रिक्वायरमेंट नहीं होती। ठीक है भाई, और इनके लिए रिक्वायरमेंट किसकी होती है? खून की, यानी कि ब्लड की, रक्त की। ये जो सिक्रीशन करेगी वो आपके ब्लड के साथ मिक्स होएगा, ठीक है। तो इसीलिए ये जो हार्मोन सिक्रीट करती है उसके वो किस में जाके मिक्स होता है? ब्लड में। ये जो आपकी अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं किसी विशेष प्रकार का हार्मोन रिलीज करेगी। अगर इसके एग्जाम्पल देखे जाए अंतःस्रावी ग्रंथियों के तो बहुत सारी अपनी अंतःस्रावी ग्रंथि है, जैसे कि आपकी पीनियल ग्रंथि हो गई, जो कि कहाँ प्रेजेंट थी, अपन ने ब्रेन में पढ़ी थी ना कि शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है, पीनियल काय ग्रंथि, जो कि आपके ब्रेन में प्रेजेंट होती है। जैसे आपके पीयूष ग्रंथि हो गई, जिसे अपन क्या कहते हैं, मास्टर ग्रंथि कहते हैं, कहते हैं नहीं कहते। साथ के साथ और भी बहुत सारी ग्लैंड है, जैसे आपकी थायराइड ग्रंथि हो गई, जो कि गले में प्रेजेंट होती है एच शेप की। कौन सी ग्रंथि? थायराइड ग्रंथि। जैसे वृषण ग्रंथि हो गई, अंडाशय ग्रंथि हो गई, कोई ना कोई अगर हार्मोन सिक्रीट कर रही है तो यानी कि अंतःस्रावी ग्रंथि। अब अपनी तीसरी जो है ग्रंथि आती है जिसे अपन कहते हैं मिश्रित ग्रंथि। मिश्रित का मतलब है यानी कि ये एक्सोक्राइन भी है, बहिःस्रावी ग्रंथि भी है, और ये एंडोक्राइन भी है, यानी कि आपके अंतःस्रावी ग्रंथि भी है। इसीलिए अपन इसको क्या कहते हैं, मिक्स्ड ग्लैंड, मिश्रित ग्रंथि कहते हैं। अब ये जूसेस का रिलीज भी करेगी, सिक्रीशन करेगी, मतलब कि कोई रस है उसका स्रावण करेगी, साथ के साथ ये हार्मोन का स्रावण भी करेगी। भाई दोनों टाइप की है ना, तो दोनों ही चीज रिलीज करेगी, सिंपल सी बात है। तो इसे अपन कहते हैं मिश्रित ग्रंथि, जिसका केवल और केवल एक ही एग्जाम्पल है, वो क्या है, अग्नाशय ग्रंथि। अग्नाशय को अपन कहते हैं पेनक्रियाज। क्या कहते हैं? पेनक्रियाज कहते हैं, जो कि आपके अग्नाशय रस का स्रावण करती है। साथ के साथ एक हार्मोन जिसका नाम है इंसुलिन और ग्लूकागॉन हार्मोन रिलीज करती है आपकी अग्नाशय ग्रंथि। तो इसे अपन कह दिए क्या, मिश्रित ग्रंथि। आई के नहीं आई बात समझ में? अब एक एक करके जो जो आपके सिलेबस में दी हुई है उन ग्रंथियों के बारे में यहाँ पर अपन चर्चा करेंगे। देखिए, सबसे पहले आती है अंतःस्रावी ग्रंथियां, जिन्हें अपन ने क्या नाम दिया, एंडोक्राइन ग्लैंड्स नाम दिया। ठीक है भाई। नलिका विहीन यानी कि डक्टलेस ग्रंथियों को अंतःस्रावी ग्रंथियां कहते हैं।
पीनियल ग्रंथि, पिट्यूटरी ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, एड्रिनल ग्रंथि। इस एड्रिनल ग्रंथि को अपन अधिवृक्क ग्रंथि भी कहते हैं। क्या? अधिवृक्क ग्रंथि भी कहते हैं। इस तरीके से किडनी के ऊपर एक जोड़ी ऐसे टोपी बना देते हैं। ये क्या है आपकी एक जोड़ी एड्रिनल ग्रंथि पाई जाती है जो कि एड्रेनलिन हार्मोन रिलीज करती है। ठीक है, चलिए देखिए एक बार, ये है आपकी क्या, इसके अंदर जो भी आपकी एंडोक्राइन ग्लैंड्स है, अंतःस्रावी ग्रंथियां है, वो दिखाई गई हैं। देखो सबसे पहले ऊपर की साइड ब्रेन में देखो कितनी ग्रंथि होती है। ब्रेन में आपके तीन ग्रंथि होती है मस्तिष्क के अंदर। कहाँ? मस्तिष्क में आपके तीन ग्रंथियां होती हैं। कौन कौन सी? पहली है आपकी हाइपोथैलेमस, जो कि क्या है आपका मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड है, ब्रेन का एक पार्ट भी है, साथ के साथ एक ग्रंथि भी है। ठीक है, दूसरी ग्रंथि होती है आपकी पीयूष ग्रंथि, जिसे अपन क्या कहते हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड कहते हैं। ये जो आपकी पीयूष ग्रंथि होती है ना, ये मटर के दाने के समान मस्तिष्क में समा जो है प्रेजेंट होती है, और मटर के दाने के समान उसको अपन तोड़ते हैं तो दो टुकड़े हो जाते हैं। इस तरीके से इसमें भी अग्र पीयूष ग्रंथि और पश्च पीयूष ग्रंथि। ठीक है, तीसरी जो ग्रंथि होती है वो होती है पीनियल काय ग्रंथि। कौन सी? पीनियल काय ग्रंथि, जो कि आपके ब्रेन में प्रेजेंट है। इसे अपन मनुष्य की तीसरी आंख भी कहते हैं। ठीक है, ये तीन आपके ब्रेन में। तो देखो हाइपोथैलेमस, पिट्यूटरी और पीनियल, जो कि कहाँ हुई, आपके ब्रेन में प्रेजेंट होती है। अब नीचे आ जाओ थोड़ा सा गले में, फिर आपकी आती है थायराइड ग्रंथि। गले में आपके कौन सी आती है? थायराइड ग्रंथि। ये जो आपकी थायराइड ग्रंथि होती है ये हार्मोन रिलीज करती है, थायरॉक्सिन हार्मोन। गले में एच शेप की ये प्रेजेंट होती है। ठीक है, फिर आपके थायराइड के पीछे की साइड ही कौन? पैराथायरॉइड ग्रंथि, गले में ही कौन सी? पैराथायरॉइड ग्रंथि प्रेजेंट होती है गले में ही। ठीक है, तो दूसरी इस गले में दूसरी कौन सी हो गई? पैराथायरॉइड। अब थोड़े से नीचे आ जाओ, वक्ष गुहा में प्रेजेंट होती है आपकी एक ग्रंथि, तो वक्ष में आपके प्रेजेंट होती है थाइमस ग्रंथि। कौन सी? थाइमस ग्रंथि प्रेजेंट होती है वक्ष में, जो कि पंद्रह साल तक ही एक्टिवेट रहती है, बाकी फिर ये काम नहीं करती। ठीक है, अब आ जाओ थोड़ा सा और नीचे, तो यहाँ पर थायराइड हो गई, ये तीन हो गई, ये थाइमस हो गई। फिर थोड़ा सा नीचे आते हैं, फिर किडनी के ऊपर पाई जाती है अधिवृक्क ग्रंथि, जिसे अपन क्या कहते हैं बच्चा लोगों, एड्रीनल ग्रंथि कहते हैं।
एड्रीनलिन हार्मोन रिलीज करेगी। तो ये आपकी एड्रीनल ग्लैंड हो गई, ठीक है, इस तरीके से। नेक्स्ट अपनी आती है कौन सी? पेनक्रियाज ग्लैंड, जिसे अपन कहते हैं अग्नाशय ग्रंथि। ये आपकी अंतःस्रावी भी है और बहिःस्रावी भी है। इंसुलिन और ग्लूकागोन हार्मोन रिलीज करती है अग्नाशय ग्रंथि। तो ये हो गई आपकी अग्नाशय ग्रंथि। फिर आपके आती है जनन ग्रंथियां। तो दो जनन ग्रंथियां हैं, कौन कौन सी? पहली जनन ग्रंथि है आपकी वृषण ग्रंथि, जो कि टेस्टोस्टेरोन हार्मोन रिलीज करेगी और किस में प्रेजेंट होती है? नरों के अंदर, मेल्स के अंदर। दूसरी आपकी आती है अंडाशय ग्रंथि, ओवेरी ग्लैंड, जो कि किसमें? फीमेल्स में, मादाओं में प्रेजेंट होती है और एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन हार्मोन रिलीज करती है। तो इन सब ग्रंथियों में से कुछ ग्रंथियां आपके सिलेबस में दी है, एक एक करके जो है हम इनको पढ़ते हैं। अब देखो, बहिःस्रावी एक्सोक्राइन, जो कि जिनका स्राव नलिकाओं के द्वारा होता है, जैसे यकृत और अग्नाशय। अग्नाशय को अपन दोनों में लेते हैं, अंतः में भी और बहि में भी। देखिए, सबसे पहले अपन यहाँ पर डिस्कस करते हैं थायराइड ग्रंथि। कौन सी? थायराइड ग्रंथि। तो इस डायग्राम में आपको नजर आ रहा है इस तरीके से ये एच शेप की थायराइड ग्रंथि कहाँ पर प्रेजेंट होती है? हमारे गले में प्रेजेंट होती है। अब ये जो थायराइड ग्रंथि है कैसी शेप की है? एच शेप की है, ठीक है भाई। ये जो हार्मोन रिलीज करती है वो कौन सा है? तो थायरॉक्सिन हार्मोन ये थायराइड ग्रंथि रिलीज करती है। इसके लिए किसकी आवश्यकता होती है? तो आयोडीन की आवश्यकता होती है। किसके लिए? थायरॉक्सिन हार्मोन के संश्लेषण के लिए। अब आपने देखा होगा कई बार या फिर सुना होगा कि जो है शुद्ध आयोडीन वाला नमक जो है वो खाना चाहिए। सुना है नहीं सुना है? क्योंकि अगर आयोडीन की कमी हो जाती है तो उसकी वजह से एक रोग हो जाता है जिसे अपन कहते हैं गलगंड रोग या फिर घेंगा रोग, ठीक है। ऐसे गला जो है ऐसे फूल के लटक जाता है। तो इस तरीके से ये आपकी कौन सी ग्रंथि हुई? थायराइड ग्रंथि यहाँ पर, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट जो हमारी ग्रंथि आती है वो है आपकी पीयूष ग्रंथि, जिसे अपन क्या कहते हैं? पिट्यूटरी ग्लैंड भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पिट्यूटरी ग्रंथि भी कहते हैं। इसका दूसरा नाम होता है मास्टर ग्रंथि। अब इसको मास्टर ग्रंथि क्यों कहते हैं भाई?
तो इसको मास्टर ग्रंथि इसीलिए कहते हैं कि ये सारी ग्रंथियों को ना कंट्रोल करती है, उनको ना ऐसे उंगली करती रहती है, स्टिमुलेट करती रहती है कि भाई अपना हार्मोन जो है वो रिलीज करो। इसी वजह से अपन इसको कहते हैं मास्टर ग्रंथि। जैसे आपके फादर हैं, आपको जो है मोटिवेट करते रहते हैं कि पढ़ाई कर लो, ये काम कर लो, वो कर लो। इसी तरीके से ये भी और ग्रंथियों को बोलते हैं कि हार्मोन रिलीज कर लो भाई लोगों। तो ये आपकी क्या है, मास्टर ग्रंथि है, जो कि कहाँ पर प्रेजेंट होती है, ब्रेन में मटर के दाने के समान। और ये बहुत सारे हार्मोन रिलीज करती है, जिसमें से कुछ जो है हार्मोन लिख देती हूँ मैं, वृद्धि हार्मोन, ग्रोथ हार्मोन रिलीज करती है कौन, आपके पीयूष ग्रंथि। तो इस तरीके से ये नजर आ रही है यहाँ पे, ये क्या है, आपकी पीयूष ग्रंथि है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अपने पास आती है तीसरी, इसका नाम है आपके अधिवृक्क ग्रंथि। क्या नाम है इसका, अधिवृक्क ग्रंथि। अधिवृक्क ग्रंथि को कहा जाता है एड्रिनल ग्लैंड भी। मैं कलर चेंज कर लेती हूँ, शायद इससे जो है दिखेगा नहीं। देखो अधिवृक्क ग्रंथि को क्या कहा जाता है, एड्रिनल ग्रंथि भी कहा जाता है। अब ये जो आपकी एड्रिनल ग्लैंड है ये कहाँ पर प्रेजेंट होती है, तो किडनी के ऊपर, वृक्क के ऊपर की साइड जो है ये आपके प्रेजेंट होती है। तो देखो ये आपकी किडनी है, इसके ऊपर ये टोपी आपको नजर आ रही है, इसने पहन रखी है, जो दिखाने के लिए नहीं पहन रखी, स्टाइल मारने के लिए। ये भाई अधिवृक्क ग्रंथि अपनी एड्रिनल ग्लैंड है, एक जोड़ी एड्रिनल ग्लैंड प्रेजेंट होती है किडनी के ऊपर। ये हार्मोन रिलीज करती है जिसे अपन कहते हैं एड्रीनलिन हार्मोन। कौन सा? एड्रीनलिन हार्मोन जो है ये रिलीज करती है। ये जो हार्मोन है इसको अपन क्या भी कहते हैं, आपातकालीन हार्मोन कहा जाता है। आपातकालीन हार्मोन क्यों कहते हैं भाई इसको? तो आपने देखा होगा कि जब आपको डर लगता है भयंकर, एग्जाम का डर है, मान लो एग्जाम उसमें बैठे हो और तुम्हारा हो गया है वहाँ पे टाइम पूरा और तुम्हारे क्वेश्चंस रह गए, तो एकदम से तुम्हारी हार्ट बीट फास्ट होने लगती है। ऐसा क्यों होता है? ये एड्रेनलिन हार्मोन ज़्यादा मात्रा में रिलीज होने लगता है। तो ये तीन परिस्थितियों में, फियर यानी कि डर के समय, फाइट जब आपको लड़ना होता है, या फिर आपको उड़ना होता है, फ्लाइट यानी कि उस सिचुएशन से भाग जाना होता है, तो उस टाइम पे आपके कौन सा हार्मोन रिलीज होता है, एड्रीनलिन हार्मोन। इसी वजह से अपन इसको थ्री एफ हार्मोन भी कहते हैं।
फियर, फाइट और फ्लाइट। जैसे डर लग रहा है उस टाइम पे एड्रेनलिन हार्मोन रिलीज होगा। आपको मान लो कि लड़ाई होगी किसी से, लड़ना है तो उस टाइम पे कौन सा हार्मोन, फाइट के टाइम पे एड्रेनलिन हार्मोन। अब आपने देख लिया सिचुएशन आपके हाथ में नहीं है, आपको वहां से भागना है, यानी कि फ्लाइट के टाइम पे आपका ये हार्मोन रिलीज होता है, एड्रेनलिन हार्मोन। ठीक है, आ गई बात समझ में। अब ये कि इसको हार्मोन को अपन दूसरा नाम भी देते हैं, लड़ो या उड़ो हार्मोन भी अपन इसको कहते हैं। देखो कितने सारे नाम हैं एग्जाम के अंदर, इस तरीके से नाम दिए जाते हैं कंपटीशन एग्जाम में कई बार कि किस हार्मोन को लड़ो या उड़ो हार्मोन कहते हैं या किसको थ्री एफ हार्मोन कहते हैं। इस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट जो अपनी आती है वो आती है अंडाशय ग्रंथि, जिसे अपन क्या कहते हैं, ओवेरी ग्लैंड कहते हैं, जो कि किस में प्रेजेंट होती है, ये जो आपकी ओवेरी ग्लैंड है वो प्रेजेंट होती है। ये शायद कलर आपको दिख नहीं रहा होगा तो मैं कलर भी चेंज कर लेती हूँ फिर से। देखो ये जो है इसको क्या कहते हैं अपन, ओवेरी ग्लैंड कहते हैं। ठीक है, ये किस में प्रेजेंट होती है, फीमेल्स के अंदर, यानी कि मादाओं में ये ग्रंथि प्रेजेंट होती है। ये देखिए ये इस तरीके से आपको नजर आ रही है ये वाली संरचना। तो ये क्या है आपकी, ये है अंडाशय ग्रंथि, ओवेरी ग्लैंड। ये फीमेल्स के अंदर प्रेजेंट होगी, जो कि जिसमें आपके क्या मौजूद होते हैं, सारी एग सेल अंडाणु मौजूद होते हैं। इसके साथ साथ ये हार्मोन रिलीज करती है एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन हार्मोन। ठीक है, तो जो कि एक फीमेल के अंदर मेंस्ट्रुअल साइकिल यानी कि मासिक चक्र में और साथ के साथ उसके द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास होता है एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की वजह से। तो ये किसमें, फीमेल्स में प्रेजेंट होती है एक जोड़ी ओवेरी ग्लैंड। नेक्स्ट जो है वो अपनी आती है टेस्टिस ग्लैंड। तो ये जो आपकी वृषण ग्रंथि है इसको अपन क्या कहते हैं, टेस्टिस ग्लैंड कहते हैं। ये प्रेजेंट होती है किसमें, मेल्स के अंदर, यानी कि नरों में ये ग्रंथि पाई जाती है। ये इस तरीके से आपको नजर आ रही है स्ट्रक्चर। इस स्ट्रक्चर को कहा जाता है वृषण ग्रंथि। ये जो वृषण ग्रंथि है एक जोड़ी पाई जाती है नरों में, यानी कि दो। ये जो है उदर गुहा के बाहर वृषण कोश में स्थित होते हैं। वृषण क्यों? क्योंकि जो शरीर का तापमान है वो बाहर के तापमान से ज्यादा होता है, जो कि शुक्राणुओं के निर्माण के लिए सही नहीं है, इसीलिए ये बाहर स्क्रोटम गुहा में पाई जाती है। ये जो वृषण ग्रंथि होती है हार्मोन रिलीज करती है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन, जो कि एक नर हार्मोन है। ये क्या करता है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन?
ये एक तो शुक्राणुओं का निर्माण करेगा यानी कि स्पर्म का निर्माण करेगा, और साथ के साथ जो नर है, मेल है, उसके द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास होता है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की वजह से। आ गई बात समझ में? तो दो जनन ग्रंथियां, फीमेल के अंदर अंडाशय ग्रंथि और मेल के अंदर वृषण ग्रंथि। नेक्स्ट अपनी आती है पेनक्रियाज ग्लैंड, जिसे अपन क्या कहते हैं, अग्नाशय ग्रंथि कहते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर आपको ये स्ट्रक्चर नजर आ रही है पत्ती के समान। कैसी? पत्ती के समान ये स्ट्रक्चर आपको नजर आ रही है। ये येलो लीफ दिख रही है आपको, तो ये क्या है आपकी अग्नाशय ग्रंथि। कैसी संरचना है? पत्ती के समान जो है ये संरचना होती है। अब ये आपकी कैसी ग्रंथि है? ये होती है मिश्रित ग्रंथि यानी कि मिक्स्ड ग्लैंड। क्यों कहते हैं अपन इसको मिश्रित ग्रंथि? बताओ, मैंने बताया था ना कि ये जो है अग्नाशयी रस का स्रावण भी करती है। किसका? अग्नाशयी रस का स्रावण भी करती है और हार्मोन रिलीज करती है इंसुलिन हार्मोन, जो कि क्या करता है, रक्त शर्करा के लेवल को कंट्रोल करता है। रक्त शर्करा के लेवल को कंट्रोल करता है कौन? आपके अग्नाशय ग्रंथि, पैनक्रियाज ग्लैंड। देखो कैसे, आपने कोई मीठी चीज खाते हो, आप खाना खाते हो, ठीक है, ग्लूकोज आपने इंटेक किया, अब ग्लूकोज जो है उसकी मात्रा बहुत ज्यादा नहीं हो जाए, इसके लिए जो इंसुलिन हार्मोन है वो रिलीज होता है। किसके द्वारा? पैनक्रियाज ग्रंथि के द्वारा। अब मान लो कि इंसुलिन हार्मोन कम मात्रा में बने, अगर इंसुलिन हार्मोन कम मात्रा में बने तो ग्लूकोज को वो कंट्रोल नहीं कर पाएगा। जैसे कि कोई जो है आप पे कमांड रखता है, आपको कंट्रोल में रखता है, वो घर पे नहीं है तो तुम तो एकदम ऐसे मचा देते हो, कतई धूमधाम होता है ऐसा। तो आपके जब इंसुलिन की कमी हो जाती है तो ग्लूकोज की मात्रा जो है ब्लड में बढ़ जाती है। अब जब मीठा ज्यादा हो गया, ग्लूकोज ज्यादा बढ़ गया, तो कौन सी रोग हो जाती है? उसे अपन कहते हैं मधुमेह रोग यानी कि डायबिटीज। क्या कहते हैं? डायबिटीज कहते हैं। आई के नहीं आई बात समझ में? ग्लूकोज ज्यादा हो गया तो डायबिटीज हो जाती है। तो ये सारी ग्रंथियां थी जो आपके सिलेबस में दी हुई हैं। अब एक टेब-, टेबुलर फॉर्म में हम इन सारी ग्रंथियों को एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहली थायरॉक्सिन ग्रंथ, थायरॉक्सिन हार्मोन किस ग्रंथि के द्वारा रिलीज? थायराइड ग्रंथि के द्वारा रिलीज। कहाँ पे प्रेजेंट होती है? गले में, गर्दन में प्रेजेंट होती है।
कार्बोहाइड्रेट, वसा व प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म में ये हेल्प करती है, ठीक है। दूसरी आती है आपकी वृद्धि हार्मोन, किसके द्वारा रिलीज? ग्रोथ हार्मोन पीयूष ग्रंथि के द्वारा। कहाँ पर? ब्रेन में प्रेजेंट होते हैं, मस्तिष्क में। वृद्धि व विकास का नियमन कौन करता है? पीयूष ग्रंथि। तीसरी है आपका एड्रेनालिन हार्मोन, तो किस ग्रंथि के द्वारा? अधिवृक्क ग्रंथि, एड्रिनल ग्लैंड के द्वारा। कहाँ पर प्रेजेंट? किडनी के ऊपर, वृक्क के ऊपर, इस तरीके से जो है आपकी एक जोड़ी अधिवृक्क ग्रंथि मौजूद होती है। क्या करेगी? तो बीपी, हृदय की धड़कन का आपातकाल में नियंत्रण, फियर के टाइम पे, फाइट के टाइम पे, फ्लाइट के टाइम पे, इसीलिए इसको क्या कहते हैं? आपातकालीन हार्मोन कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है इंसुलिन हार्मोन, किस ग्रंथि के द्वारा? अग्नाशय ग्रंथि के द्वारा रिलीज। कहाँ पर प्रेजेंट? उदर के नीचे, यानी कि स्टमक जो है उसके नीचे प्रेजेंट होती है अग्नाशय ग्रंथि, जो कि क्या करता है? इंसुलिन हार्मोन रक्त शर्करा के लेवल को कंट्रोल करता है। नेक्स्ट ग्रंथि आती है अपनी जो है सब हार्मोन है टेस्टोस्टेरोन, किस ग्रंथि के द्वारा? वृषण ग्रंथि के द्वारा, जो कि किस में प्रेजेंट होती है? नर में। वृषण कोश में उदर गुहा के बाहर। क्यों? क्योंकि शरीर का तापमान ज्यादा होता है, जो कि शुक्राणु के निर्माण के लिए जो सही नहीं है। तो टेस्टोस्टेरोन का काम क्या हुआ? शुक्राणुओं का निर्माण और द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का नियंत्रण। अब नेक्स्ट जो है हार्मोन आता है एस्ट्रोजन, फीमेल्स के अंदर कौन सी ग्रंथि? अंडाशय ग्रंथि, ओवेरी ग्लैंड। कहां पर प्रेजेंट? पेट के निचले हिस्से में। मादा लैंगिक अंगों का विकास व मासिक चक्र का नियमन, ठीक है। और लास्ट आता है अपने मोचक हार्मोन, तो पिट्यूटरी ग्रंथि से हार्मोन के स्राव को प्रेरित करता है कौन? मोचक हार्मोन। तो यहाँ पर आपका ये जो चैप्टर है वो कंप्लीट होता है, ठीक है। देखिए क्या-क्या जो है हमने इस चैप्टर के अंदर पढ़ा। जो अब आज की क्लास है उसमें हमने पढ़ा जंतु हार्मोन्स के बारे में। तो आपकी जो ग्रंथियां होती है, क्या होती है ग्रंथियां? जो किसी विशेष प्रकार का रस या हार्मोन रिलीज करती है उसे अपन कहते हैं ग्रंथियां। दो तरीके की होती है, तीन तरीके की होती है, बहिस्रावी, अंतःस्रावी और मिश्रित। बहिस्रावी जो उनके लिए अपन को नलिकाओं की जरूरत होती है उन्हें अपन कहते हैं बहिस्रावी, और ये किसी रस का स्रावण करती है, जैसे आपकी यकृत ग्रंथि, लैक्रिमल ग्रंथि या फिर सिबेशियस ग्रंथि। तो ये सारी क्या है आपकी बहिस्रावी ग्रंथि। दूसरी है अपनी अंतःस्रावी ग्रंथि, जिनको नलिकाओं की रिक्वायरमेंट नहीं होती, हार्मोन का स्रावण करती है, उन्हें अपन कहते हैं अंतःस्रावी ग्रंथि। पहले हमने देखी थायराइड ग्रंथि, थायरॉक्सिन हार्मोन रिलीज करेगी, कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन के उपापचय में जो है अपनी भूमिका देती है कौन? थायराइड ग्रंथि।
इस थायराइड ग्रंथि के लिए जो है हमें यानी कि थायरॉक्सिन हार्मोन के संश्लेषण के लिए रिक्वायरमेंट होती है किसकी? तो थायरॉक्सिन हार्मोन के संश्लेषण के लिए रिक्वायरमेंट होती है आयोडीन की। किसकी रिक्वायरमेंट? आयोडीन की जो है रिक्वायरमेंट होती है। अगर आयोडीन की कमी हो जाती है तो उसे अपन क्या कहते हैं? गलगंड या फिर घेंगा रोग कहते हैं। इसके बाद हमने देखा अधिवृक्क ग्रंथि एड्रिनल ग्लैंड, तो ये जो है आपके प्रेजेंट होती है वृक्क के ऊपरी हिस्से पे, एड्रीनलिन हार्मोन रिलीज करती है जो कि आपातकाल में वीपी हृदय की धड़कन को कंट्रोल करता है आपातकाल के समय में। इसके बाद जो है हमने पढ़ी थी पीयूष ग्रंथि मस्तिष्क में प्रेजेंट होती है, आपके वृद्धि हार्मोन रिलीज करती है और वृद्धि का नियमन करती है कौन? पीयूष ग्रंथि। फिर उसके बाद हमने कौन सी ग्रंथि देखी? तो अंडाशय ग्रंथि फीमेल्स के अंदर प्रेजेंट, एस्ट्रोजन हार्मोन रिलीज, मासिक चक्र का नियमन और द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का नियमन। फिर उसके बाद वृषण ग्रंथि मेल्स के अंदर प्रेजेंट होती है और मेल्स के अंदर जो प्रेजेंट होती है वो रिलीज करती है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन, जो कि क्या करते हैं? शुक्राणुओं का निर्माण और द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का नियमन। और जो लास्ट हमने पढ़ी वो क्या थी? अग्नाशय ग्रंथि यानी कि पेनक्रियाज ग्लैंड, जो कि आपकी मिश्रित ग्रंथि है, क्या करती है? तो ये अग्नाशयी रस का स्रावण भी करेगी और एक हार्मोन रिलीज करती है जिसका नाम है इंसुलिन, जो क्या करता है? रक्त शर्करा के लेवल को कंट्रोल करता है। अगर इंसुलिन की कमी हो जाती है तो रक्त शर्करा बढ़ जाती है, ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा, जिसकी वजह से कौन सा रोग? मधुमेह यानी कि डायबिटीज रोग हो जाता है। इसके लिए इंसुलिन के इंजेक्शन जो है वो भी लगाए जाते हैं। और यहीं पे अपना ये जो चैप्टर है वो कंप्लीट होता है। अब अपन मिलेंगे अगली क्लास में एक नए चैप्टर के साथ। तब तक आप लोग इसको पढ़ते रहिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।